नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है, एक हिमोफिलिया के रोगी पुरुष का विवाह यदि एक सामान्य स्त्री से कर दिया जाए तो इससे उत्पन्न संतति को रेखाचित्र द्वारा प्रदर्शित कीजिए। ठीक है, क्वेश्चन में कहा गया है कि मान लो किसी पुरुष जो कैसा है, हिमोफिलिया रोग से ग्रसित है, ऐसे पुरुष को किसी सामान्य स्त्री के साथ में विवाहित कर दिया जाए, यानी दोनों के बीच में शादी कर दी जाए, तो उससे जो संतान उत्पन्न होगी वो किस रूप में होगी उसको अपने को रेखा चित्र के माध्यम से दर्शाना है। तो आइए चलो देखते हैं इसका आंसर। यदि एक हीमोफीलिया के रोगी पुरुष का विवाह सामान्य स्त्री से किया जाता है तो उत्पन्न संतानों में सभी पुत्र सामान्य। ठीक है, आपको याद रखना है कि इसमें सभी पुत्र कैसे होंगे, सामान्य, और जो पुत्रियां हैं वो कैसी होगी, हीमोफीलिया की वाहक होगी, यानी वो पुत्रियां उनकी आने वाली संतानों में उस रोग को पहुंचाने का कार्य कर सकती है। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है कि जो पुत्र होंगे वो सामान्य होंगे और जो पुत्रियां हैं कैसी होगी, हीमोफीलिया रोग की वाहक। तो अब इसको हम चित्र के माध्यम से देखते हैं। जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है, ठीक है, हीमोफिलिक पुरुष, यानी जो हीमोफिलिक पुरुष का कहने का मतलब कि इसमें जो एक्स वाई क्रोमोसोम है, इसके एक्स के ऊपर क्या है, हीमोफीलिया का जीन उपस्थित है, किसमें, पुरुष में, इसलिए पुरुष कैसा है, हीमोफीलिया रोग से ग्रसित। और जो सामान्य स्त्री, यानी स्त्री में क्या है, एक्स एक्स, जैसा कि आपको दिख रहा है। ठीक है, अब क्या होगा, इन दोनों के बीच में विवाह होगा। तो जब विवाह होता है तो क्या होता है, सबसे पहले तो क्या होगा, पुरुष के जो गुणसूत्र हैं और जो स्त्री के गुणसूत्र हैं वो आधे आधे होते हैं, यानी इस तरफ एक एक्स और दूसरी तरफ ये वाई। इधर क्या होगा, दोनों एक्स एक्स, क्योंकि महिला में क्या होता है, एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं और पुरुष में एक्स और वाई। ठीक है, तो हमें ध्यान में रखना है कि जो हीमोफीलिया रोग है, ठीक है, या फिर उसका जो जीन है वो हमेशा किस पे रहेगा, एक्स के ऊपर। ठीक है, तो अब यहाँ पे एक्स के ऊपर किसका जीन है, हीमोफीलिया रोग का, और स्त्री कैसी है, सामान्य है, इसलिए उसके दोनों एक्स कैसे है, सामान्य है। सबसे पहले तो क्या होगा, इसमें युग्मक बनेंगे, यानी गुणसूत्र आधे आधे होंगे। उसके बाद में क्या होगा, इसमें क्रॉसिंग होगा। तो ये वाला जो एक्स है जिस पे क्या है, मतलब पुरुष का जो एक्स है जिस पे हीमोफीलिया का जीन उपस्थित है, ठीक है, वो क्रॉस करेगा इस एक्स से, तो क्या बनेगा, एक्स के ऊपर क्या रहेगा, हीमोफीलिया का जीन, और एक एक्स इधर से आएगा तो ये एक्स और एक्स। ठीक है, अब दूसरा ठीक है, अब दूसरा ये एक्स किसके साथ में फ्यूज करेगा, इसके साथ में, सेकंड वाले के साथ में। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा, एक एक्स इधर से आ रहा है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, जिसके ऊपर क्या है, यहाँ से हीमोफीलिया, हाँ हीमोफीलिया का जीन, और एक एक्स आ रहा है स्त्री से, ठीक है। तो ये जो दो दोनों संतानें हैं, ठीक है, ये वाली, ये क्या है, इसमें दोनों में एक्स एक्स है, मतलब ये क्या है, स्त्रियां हैं यानी पुत्रियां हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक एक्स के ऊपर क्या है, हीमोफीलिया का जीन है, इसलिए यह पुत्रियां क्या कहलाएगी, हीमोफीलिया रोग की वाहक, ठीक है। जबकि जो पुत्र, ठीक है, दो क्या है इसमें, पुत्र है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, ठीक है, ये क्रॉस करेगा, ठीक है। अब इसकी बात है, अब ये फ्यूज करेगा इसके साथ में, तो ये क्या है, वाई है, तो यहाँ पे एक्स और यहाँ पे आएगा वाई, ठीक है। तो अब ये पुरुष लड़का कैसा है, सामान्य, फिर ये वाला फ्यूज करेगा इसके द्वारा, तो अब यहाँ से वाई और एक्स, अब ये भी लड़का कैसा है, सामान्य। तो इस तरह से क्या होता है कि इसमें 50% पुत्रियाँ और 50% पुत्र प्राप्त होंगे। जो पुत्र प्राप्त होंगे वो कैसे होंगे, सामान्य, जबकि जो पुत्रियाँ प्राप्त होगी वो हीमोफीलिया रोग की वाहक का कार्य करती है। तो इस तरह से आपको इस रेखा चित्र के माध्यम से याद रखना है कि जो हीमोफीलिया रोग से ग्रसित पुरुष है उसका विवाह कभी सामान्य स्त्री से होता है तो जो संतानें उत्पन्न होती हैं उसमें पुत्र सामान्य और पुत्रियां हीमोफीलिया की वाहक होती है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।